Hello everyone, drama की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है फर्स्ट एपिसोड में कि इंसू एक स्टूडियो में बैठी होती है और वो अपनी फ़ोटो क्लिक करवा रही होती है कि तभी वो बोलती है कि जल्दी करो, मेरी आज कंपोज़र के साथ मीटिंग है, कहीं मैं लेट ना हो जाऊँ। सामने हमें एक लड़का दिखाई देता है जिसका नाम सुनवो है और वो इस ड्रामा का मेन मेन लीड है। वो बोलता है कि तुम किसी और स्टूडियो को ज्वाइन क्यों नहीं करती हो, तुम मेरे ही स्टूडियो में क्यों आती हो फ़ोटो क्लिक करवाने। इतने में इंसू बोलती है कि जब मेरा फ्रेंड खुद फ़ोटोग्राफ़र है तो मैं किसी और को जाके पे क्यों करूँ। इतने में सुनवो थोड़ा सरप्राइज़ हो जाता है और वो बोलता है कि तुमने मुझे कभी भी फ़ोटोज़ के बदले पे नहीं किया है। इंसू बोलते हैं कि हाँ मुझे पता है मैंने कभी पे नहीं किया है, पर मैं कितने सालों से तुम्हारे साथ हैंग आउट भी तो कर रही हूँ ना। सुनवू जवाब देता है कि मैंने इन बीस सालों में तुम्हें कभी भी मेरे साथ हैंग आउट करने के लिए नहीं कहा। तो इंसू बोलती है कि बीस साल नहीं उन्नीस साल, और हम नौ साल से साथ में हैंग आउट कर रहे हैं। इससे हमें ये पता लगता है कि ये दोनों चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं। फिर हमारा सीन शिफ्ट होता है जहाँ पे दिखाया जाता है कि सुनवू जो है इंसू की फ़ोटोज़ को एडिट कर रहा होता है। वही जो इंसू होती है वो सुनवू की फ़ोटोज़ को चेकआउट कर रही होती है और वो देखती है और फिर वो बोलती है कि ये फ़ोटोज़ बहुत सैड लग रही हैं, इनमें कोई लाइफ नज़र नहीं आती मुझे और मतलब इनमें कुछ तो मिसिंग है। तो सुनवू भी हाँ कहता है। इतने में इंसू की नज़र अपनी फ़ोटोज़ पे जाती है और वो सुनवू से बोलती है कि तुम हमेशा मेरी फ़ोटोज़ इतनी बेस्ट एंगल से कैसे क्लिक करते हो, क्या मैं इतनी खूबसूरत हूँ? तो सुनवू कुछ रिएक्ट नहीं करता। फिर इतने में जो है हमारी इंसू होती है उसकी नज़र एक स्टफ़ टॉय पे जाती है जो कि वहीं टेबल पे रखा होता है और वो सुनवू से बोलती है तुम क्या बच्चे हो जो तुमने ये स्टफ़ टॉय रख रखा है। तभी हमारा सुनवू जो है इंसू के हाथ से वो स्टफ़ टॉय ले लेता है और बोलता है कि तुम मेरी चीज़ों को हाथ मत लगाया करो। फिर इंसू बोलती है कि तुम्हारे पास क्या लास्ट ईयर ट्रिप की फ़ोटोज़ हैं, क्योंकि जो मेरी फ़ोटोज़ थी वो तो मॉम से गलती से डिलीट हो गई हैं। उसमें जो हमारा सुनवू है वो जवाब देता है कि वो फ़ोटोज़ मेरे पास भी नहीं है, मैंने भी वो फ़ोटोज़ डिलीट कर दी हैं। तो इंसू जो है सुनवू के हाथ से माउस छीन के वो फ़ोटो जो है कंप्यूटर में ढूँढने लग जाती है। इतने में सुनवू बोलता है कि तुम्हारी तो कंपोज़र के साथ मीटिंग थी, क्या तुम लेट नहीं हो रही? तो इंसू जल्दी से टाइम देखती है और वो भागने लग जाती है। फिर वो रुकती है, वो सुनवू को आवाज़ लगा के पूछती है कि मैं कैसी लग रही हूँ। सुनवू बिना देखे बोलता है कि हाँ ठीक लग रही हो। फिर इंसू जो है सुनवू के पास आती है, उसका फेस अपनी तरफ टर्न करती है और पूछती है मैं कैसी लग रही हूँ। तो सुनवू बोलता है कि तुम सुंदर लग रही हो और फिर वहाँ से इंसू चली जाती है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि इंसू जो है कंपोज़र के ऑफिस में कंपोज़र का वेट कर रही होती है काफ़ी देर से। फिर फाइनली कंपोज़र आ जाता है। फिर वो दोनों डिस्कस कर रहे होते हैं। तो कंपोज़र ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेता इंसू में और फिर वो बताता है कि फिर वो उसे ड्रिंक देता है और पूछता है तुमने क्या मेरे लिए ज़्यादा टाइम वेट तो नहीं करा। तो इंसू बोलती है नहीं। फिर जो दोनों डिस्कस कर रहे होते हैं लिरिक्स के बारे में तो कंपोज़र बोलता है कि तुम्हारे मैंने लिरिक्स पढ़े, वो लिरिक्स अच्छे तो हैं पर वो रियल नहीं लगते, वो आर्टिफिशियल से लगते हैं, मुझे उस उन लिरिक्स में कुछ फील नहीं हुआ।
तो इंसू थोड़ी सैड हो जाती है। फिर वही कंपोज़र बात कर रहे होते हैं लिरिक्स के बारे में, तो फिर वो पूछ लेता है इंसू से कि क्या तुमने कभी भी वन साइडेड लव को फील नहीं करा, क्योंकि जो सॉन्ग्स होते हैं ना उनमें फीलिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो जो हमारी इंसू है वो मना कर देती है। फिर हमारा सीन सीन जो है शिफ्ट होता है, जो कि सुनवू के स्टूडियो में दिखाया जाता है, जहाँ पे सुनवू और सुनवू का फ्रेंड एग्जीबिशन के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं। तो सुनवू अपने फ्रेंड दो दोयुंग से बोलता है कि क्या हम ये एग्जीबिशन को पोस्टपोन नहीं कर सकते? तो दोयुंग बोलता है कि तुमने इसके लिए बहुत मेहनत करी है। तो सुनवू बोलता है कि आ, मुझे अपना काम ना अभी अच्छा नहीं लग रहा उतना, क्योंकि जो मुझे मेरा ही काम पसंद नहीं आ रहा तो वो दूसरों को क्या पसंद आएगा। तो दोयुंग बोलता है कि तुम्हें याद है लास्ट ईयर भी जो तुम्हारी तुम्हें अपना काम पसंद नहीं आ रहा था, पर वो हमारी वो वाली एग्जीबिशन में बहुत सक्सेसफुल रही थी। तो वो सोचता है कि सुनवू को मैं कन्विंस करूँ, पर सुनवू जो कन्विंस होने के लिए राज़ी नहीं होता, वो क्योंकि वो सेटिस्फाई नहीं होता अपने काम से, और वो मना करके चल मना कर देता है। इतने में हमें दिखाया जाता है कि सुनवू का जो फ़ोन है वाइब्रेट होता है, जिसमें इंसू का मैसेज होता है कि मैं कैफ़े में तुम्हारा वेट कर रही हूँ, और सुनवू तो बस सामान लेता है जल्दी से भागता है कैफ़े की तरफ। फिर जो कैफ़े का ओनर होता है वो बता देता है कि जो इंसू है इसका आज मूड ख़राब है। इतने में मैरी आती है, जो बोलते हैं कि इसका जो सॉन्ग था, लिरिक्स सॉन्ग थे ना, वो ना कंपोज़र ने रिजेक्ट कर दिया है। तो वो देख रहा होता है इंसू बैठ के पी रही होती है। फिर बोलता है कि तुमने फिर से खाली पेट पीना शुरू कर दिया। तो इंसू बोलते हैं कि हाँ मेरा जो मेरा जो गाना था ना वो रिजेक्ट कर दिया है कंपोज़र ने। वो सुनवू को बताते हैं कि कंपोज़र बोल रहा था कि मेरे जो लिरिक्स हैं उनमें इमोशंस नहीं है, मतलब वो बहुत वो बोलता है। तो वो बोलते हैं कि मैं कैसे अपने लिरिक्स में इमोशन लेके आऊँ, जबकि मुझे तो इन फीलिंग्स के बारे में कुछ पता ही नहीं है। फिर सुनवू बोलता है कि तुम किसी और कंपोज़र के पास ट्राई क्यों नहीं करती है, मैंने भी तुम्हारे जो लिरिक्स हैं वो पढ़े हैं और वो मुझे तो वो काफ़ी पसंद आए हैं। वो डिस्कस कर ही रहे होते हैं कि इतने में जो कैफ़े में एक सॉन्ग बजता है और जो इंसू होती है वो सुनवू के मुंह पे हाथ रख लेती है और बोलती है देखो इस सॉन्ग में कितनी फीलिंग है ना, और मुझे भी मेरा सॉन्ग बिल्कुल ऐसा चाहिए जिसमें पूरी फीलिंग्स हो। तो सुनवू बोलता है कि वन साइडेड जो फीलिंग्स होती है वो बहुत मुश्किल होती है, क्योंकि उन्हें दबा के रखना होता है, जबकि टू साइडेड तो फिर भी ठीक होता है क्योंकि कम से कम अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस तो कर सकते हैं, लेकिन जो वन साइडेड होता है हम एक्सप्रेस नहीं कर सकते क्योंकि हमें उसे खोने का डर होता है। जब सुनवू ये प्यार की बातें उसे समझा ही रहा होता है तो जो इंसू होती है तो बहुत ही ज़्यादा गौर से देखती है और बोलती है कि तुम्हें इतना कुछ कैसे पता, क्या तुम भी किसी को पसंद करते हो और तुम रिजेक्ट ना हो जाओ इस डर से तुमने उसे बताया नहीं। फिर वो सोचती है, फिर बोलती है हाँ तुम तो अमेरिका गए थे ना, वहाँ पे तो बहुत सारी लड़कियाँ थी, तो क्या तुम उनमें से किसी को पसंद करते थे? तो वो नाम लेने लग जाती है, लीज़ा, जेनिफर, ये ऐसे सब। वो उसे ना वो घब फिर वो जो सुनवू होता है थोड़ा घबरा जाता है, वो जेनिफर का नाम ले लेता है।
फिर ये सब डिस्कस हो रहा तो हो रहा होता है तो क्या बोलते हैं जो इंसू होती है ना सुनवू को बोलते हैं तुम्हें तो प्यार के बारे में बहुत कुछ पता है, क्या तुम दो हफ्ते के लिए आ, मेरे असिस्टेंट बन सकते हो, क्योंकि ना मैंने कंपोज़र से मिन्नतें करके अपने लिए सेकंड चांस मांग लिया है, तो क्या तुम दो हफ्ते के लिए मेरे असिस्टेंट बन जाओगे। तो जो हमारा सुनवू होता है वो मना कर देता है, कहता है तुम्हारे घर में तो इतनी गंदगी है, मैं नहीं रह सकता। वो बोलती है प्लीज़ प्लीज़ तुम्हें बहुत पता है, पर वो इतनी मिन्नतें करती है, पर हमारा सुनवू तो मानता ही नहीं है। फिर वो कहता है देखो बाहर तो स्नोफॉल हो रही है। फिर वो दोनों बाहर आ जाते हैं और इंसू तो इतनी ड्रंक होती है कि तो रोड पे इधर उधर डगमगाती रहती है। तो जो हमारा सुनवू होता है उससे घर छोड़ने के लिए जा रहा होता है। फिर इंसू जो रुक के बोलती है कि कि मुझे इतनी ठंड क्यों लग रही है। तो सुनवू बोलता है कि क्योंकि तुमने बहुत हल्के कपड़े पहने और अपना जो स्कार्फ उतार के उसके गले में पहना देता है और फिर वो जाने लग जाते हैं। तभी इंसू को जो है वहाँ पे एक टॉय मशीन दिखती है। वो बोलते हैं कि सुनवू तुम्हें टॉयज़ बहुत पसंद है ना, चलो आज मैं तुम्हें मैं तुम्हें आज गिफ्ट दूँगी। फिर वो लोग वहाँ टॉय मशीन के पास चले जाते हैं और फिर जो इंसू होती है काफ़ी ज़्यादा ड्रंक होती है, तो वो वो टॉय मशीन में से टॉय निकालने की कोशिश करती है, वो ट्राई करती रहती है पर नहीं निकलता। तो जो हमारी इंसू इतनी ज़्यादा इरीटेट हो जाती है कि वो जो मशीन चिल्लाने लग जाती है कि इन लोगों ने ऐसा कुछ कर रखा है, इसमें टॉय नहीं निकल रहा। फिर हमारा सुनबू तो इतना ज़्यादा एम्बेरस हो जाता है, उसे उठा के ले जाता है कन्वीनियंस स्टोर और वहाँ से कॉफ़ी लेता है। वो दोनों वहीं बाहर बैठ के कॉफ़ी पीने लग जाते हैं। फिर इंसू जो है बोलती है कि तुम्हारे पास तो तुम्हारे क्रश की तुम्हारे पास तो तुम्हारे क्रश की फ़ोटो होगी ना, मुझे दिखाओ ना दिखाओ ना। तो सुनवू बोलता है कि मेरे पास नहीं है। तो वो उसका वॉलेट छीनने लग जाती है, कहती है ऐसा कैसे हो सकता है कि तुम्हारे पास तुम्हारे क्रश की फ़ोटोज़ ना हो। फिर वो ये बातें कर ही रहते हैं। तो फिर फिर इंसू बोलते हैं तुम तो बहुत बिज़ी होगे ना क्योंकि तुम्हारे तो एग्जीबिशन है। तो सुनवू बोलता है मैंने अपनी एग्जीबिशन को कैंसिल कर दिया है क्योंकि मुझे भी अपने जो फ़ोटोज़ है उसमें कोई फीलिंग्स नज़र नहीं आ रही होती है। तो वो बोलते हैं कि हम दोनों की ही सेम प्रॉब्लम है। फिर जो सुनवू होता है वो इंसू को कहता है तुम ये सब छोड़ो और तुम अपने काम पे ध्यान दो, तुम ना रोमांटिक ड्रामा देखा करो जिससे तुम्हारे लिरिक्स में भी इम्प्रूवमेंट आएगी, उसमें फीलिंग्स आएंगी। और ये तुम ज़ॉम्बी क्राइम ड्रामा देखते हो ना, इससे ये ना देख के तुम रोमांटिक ड्रामा देखना शुरू करो। फिर वो उसे घर छोड़ने के लिए जाने लग जाता है। तो इंसू फिर इंसू जो इनवू को बोलते हैं बहुत लेट हो गया है तुम्हें घर तक नहीं आने की ज़रूरत थी। तो जो सुनवू होता है वो बोलता है कि ठीक है अच्छे से जाना और बस काउच पे मत सो जाना जाते ही। तो फिर इंसू बोलते है ओके मम्मा। तो यहाँ से ही पता लगता है कि जो हमारा सुनवू है वो कहीं ना कहीं वो जो इंसू को लाइक करता है, उसकी केयर भी बहुत करता है। फिर वो वहाँ से आने लग जाता है। इतने में उसको दायुंग का जो मैसेज आता है कि जो उसकी गर्लफ्रेंड है आज अपार्टमेंट में स्टे करेगी, इसलिए तुम अपने स्टूडियो चले जाना। तो हमारा जो सुनवू है वो अपने स्टूडियो आ जाता है। फिर जब जो सुनवू अपने स्टूडियो आ जाता है तो वो फ़ोटोज़ देखने लग जाता है। फिर उसे इंसू की याद इंसू की बात याद आ, याद आती है कि अपनी फीलिंग्स के लिए तुम ऑनेस्ट रहना और जो तुम्हारा दिल कहता है ना तुम वही करना, तुम्हारे जो फ़ोटोज़ है उसमें खुद ही खुद ही इमोशंस आ जाएंगे। फिर वो देखता है इंसू की फ़ोटोज़ और उन फ़ोटोज़ को देखते देखते वो चार साल पीछे चला जाता है कि वो लोग सब ना कैफ़े में बैठे होते हैं। कैफ़, कैफ़े के ओनर इंसू और इनवू, और वो जो इन, इन इंसू होता है उसका रिज़ल्ट आने वाला होता है, तो वो लोग सब वेट कर रहे होते हैं। तो वेट जब वो देखते हैं कि हमारा जो सुनवू है वो तो सेकंड आता है, तो सब तो बहुत खुश होते हैं, पर हमारी इंसू को गुस्सा आ रहा होता है। बोलती है कि इसे फ़र्स्ट प्राइज़ कैसे मिल सकता है, इसकी फ़ोटोज़ तो तुमसे अच्छी भी नहीं है, तो तुम, मुझे तो लगता है तुम ही फ़र्स्ट प्राइज़ डिज़र्व करते हो। तो वो थोड़ी गुस्सा हो जाती है, पर वहाँ पे बाकी सब बहुत खुश होते हैं, वो जो है टोस्ट करके ड्रिंक पी लेते हैं। फिर दिखाया जाता है कि कैफ़े में एक सॉन्ग बज रहा होता है, तो जो हमारी इंसू अपने एक्स को जो याद करके थोड़ी सैड हो जाती है। तो वहाँ पे जो कैफ़े का ओनर के हस्बैंड होते हैं वो बोलते हैं कि तुम उसे क्यों नहीं भूल जाते, जब भी पीते हो उसे याद करने लग जाते हो। तो इंसू बोलती है वो बहुत हैंडसम था। तो मैरी बोलती है कि तुम्हें तो एक अच्छे लड़के को डेट करना चाहिए, तुम इंसू, तुम सुनवू को डेट क्यों नहीं करती हो। तो इंसू बोलती है कि नहीं, मैं जो है सुनवू को कभी डेट नहीं करूँगी, क्योंकि जो रिलेशनशिप्स होती है ना उसमें ब्रेकअप्स होते हैं, और अगर मैंने सुनवू को डेट किया और हमारा ब्रेकअप हो गया तो हमारी जो चौदह साल की फ्रेंडशिप है वो भी टूट जाएगी। तो हमारा जो सुनवू होता है थोड़ा सैड हो जाता है कि मतलब वो सोचता है, फिर वो बाहर आ जाता है। तो <clears throat> फिर इंसू भी आती है उसकी पीछे और बोलती है कि तुम मुझसे कुछ बात करनी थी ना, तुमने बोला था कि तुम रिज़ल्ट के बाद बताओगे। तो सुनवू बोलता है कि कुछ नहीं। फिर हमें दिखाया जाता है कि वो जो स्टफ़ टॉय होता है वो वहाँ पे रखा होता है, शायद जो सुनवू है ना उस दिन इंसू को बता अपनी फीलिंग्स के बारे में बताने वाला होता है, फिर वो बताता नहीं है। फिर हमें दिखाया जाता है जो सुनवू होता है वो इंसू के घर के बाहर डोर बेल बजा रहा होता है। फिर जब इंसू होती है प्रेजेंट टाइम में, फिर वो डोर खोलती है, वो देखती है कि जो सुनवू है अपने लगेज के साथ आया होता है। वो बोलती है कि तुम कहीं जा रहे हो क्या? तो सुनवू बोलता है हाँ मैं यहीं आ रहा था। तो वो कहती है कि, कहता है कि तुमने ही तो मुझे बुलाया था, तुमने ही तो बोला था कि मैं तुम्हारा असिस्टेंट बन जाऊँ। तो फिर वो बोलती है इंसू कि तुमने तो बोला था मेरा घर बहुत गंदा है, तो तुम अब के यहाँ पे कैसे रहोगे? तो कहता हाँ लेकिन अब मैं आ गया हूँ ना तो तुम्हारी हेल्प करने के लिए। तो सच्ची में जो इंसू का घर होता है बहुत गंदा होता है, बहुत ज़्यादा मैस होता है, हर जगह कूड़ा कचरा पड़ा रहता है। बेचारा सुनवू आता है, सारी सफाइयाँ करता है घर के अंदर, जहाँ पे भी जाता है वहीं पे कूड़ा कचरा पड़ा रहता है, बेचारा साफ़ सफाई करता है। फिर वो जो है इंसू के लिए खाना बनाता है। तो जब इंसू के लिए खाना बनाता है तो फिर वो खाना लगाता है, तो वो बोलती है, इंसू बोलती है कि तुम इतना अच्छा खाना बनाते हो, मुझे तो लगता है तुम्हें शेफ़ होना चाहिए, क्या तुम बाहर थे तो क्या तुमने खाना बनाना भी सीखा है? तो इंसू ज़्यादा जवाब नहीं देता। फिर वो, वो लोग खा रहे होते हैं। तो फिर जो हमारी इंसू है वो जाके वाइन लेके आती है। तो फिर सुनवू कहता है कि तुम तो जब भी वाइन पीते हो तो तुम्हारे सर में दर्द हो जाता है, तो तुम तो बोलते हैं इतने अच्छे खाने के साथ तो वाइन होनी ही चाहिए। फिर वो दोनों ना खाना खाते खाते वाइन पीते हैं।
फिर जो है सुनवू की नज़र वो ऑरेंजेस पे जाती है तो वो बोलता है कि तुम्हारे घर में इतने सारे ऑरेंज, कहती है हाँ मेरी मम्मी है ना वो हर टाइम भिजवाते रहते हैं, मुझे तो पसंद नहीं है। तो पूछता है कि तुम्हारी मम्मी तो कहती हाँ मेरी मम्मी तो जेजू आइलैंड पे बहुत एंजॉय कर रही है, बताती है। फिर उसके बाद कहती है ये ना तुम सारे खा जाना, तो कम से कम एक दिन में पाँच टाइम फाइव पाँच टाइम खाना है इसे ताकि ख़त्म हो जाए। तो वो लोग खाते वो इतना पी लेते हैं। तो पीते पीते वो क्या बोलते हैं, जो इंसू होती है ना वो सोशल मीडिया पे चेक कर रही होती है, तो कंपोज़र की फ़ोटोज़ देखती है, कहती है कि ये तो कितना अच्छा है, ये देखो ये देखो इसके पास तो पप्पी भी है, इसकी कितनी अच्छी फ़ोटो है। और उसने एक फ़ोटो और डाल रखी है जिससे कि जो मेरे हेडफोन्स है ना सेम सेम है। तो जो हमारा सुन सुनबू होता है वो तो जेलस हो जाता है और वो ड्रिंक करने लग जाता है। तो वो बोलते हैं कि तुम बिना टोस्ट करे मेरे से अकेले अकेले नहीं पी सकते। वो लोग इतने टल्ले हो जाते हैं कि वो ज़मीन पे ही सो जाते हैं। इंसू जो है ज़मीन पे लेट जाती है और बोलते हैं ये ज़मीन चलने क्यों लगी है। और हमारा सुनवू भी ड्रंक होता है, तो वो दोनों कहती है कि बहुत ज़्यादा ड्रंक हो जाते हैं। और इंसू बोलते हैं कि मुझे ठंडी लग रही है, तो सुनवू जो है वहीं से ब्लैंकेट उठा के इंसू के ऊपर इंसू को उड़ा देता है और वो भी खुद भी वहीं पे लेट जाता है नीचे ज़मीन पे। तो इंसू जो होती है ना वो सुनबू के ऊपर मतलब उसे चिपक जाती है। तो भैया सुनबू को तो फीलिंग्स है, वो तो उसे हटाने की कोशिश करता है पर इंसू हटती नहीं है, कहती है मुझे इरिटेट मत करो, मुझे ठंड लग रही है। और फिर क्या करती है दूसरी टाइम उसके ऊपर लात रख लेती है। और बेचारा हमारा सुनबू इतना ज़्यादा उसको फीलिंग्स है और वो तो बेचारा सो भी नहीं पाया पूरी रात, वो पूरी रात ही उसे देखता रहता है देखता रहता है और सुबह हो जाती है।